नमस्कार दोस्तों, TradeClue के आफ्टर मार्केट एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं कल nifty banknifty और कौन से स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए। निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट यहाँ पर लगा लिया है हमने। अब डेली टाइम फ्रेम में एक चीज तो क्लियर है कि ये ऑल टाइम हाई पे जरूर गया है, लेकिन यहाँ सस्टेन मतलब यहाँ पर एडिशनल बाइंग यहाँ आना बहुत जरूरी है। एडिशनल बाइंग से मतलब ये है कि अब ये यहाँ कंसोलिडेशन फेज में जाना चाहिए। कंसोलिडेट अगर होके फिर निकलेगा तो ही नया ऑल टाइम हाई मिलने वाला है हमें। तब तक के लिए हमें वेट एंड वॉच करना होगा। यहाँ पर हमने डेली टाइम फ्रेम पे एक आरएसआई करके इंडिकेटर होता है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। अगर आपने भी हमारी आरएसआई वीडियो नहीं देखी है तो लाइव मार्केट में कैसे आपको आरएसआई के स्टॉक्स मिल सकते हैं, आरएसआई पॉजिटिव और नेगेटिव डाइवर्जेंस के, तो ये आप जरूर देखिए। तो यहाँ पर देखिए क्लियरली हमें ये चीज दिख रही है कि प्राइस नया हाई लगा रहा है, लेकिन इंडिकेटर जो है ऑब्वियसली नया लो लगा रहा है। तो इसे हम कहते हैं बेरिश डाइवर्जेंस। बेरिश डाइवर्जेंस आने के बाद क्या इमीडिएटली शॉर्ट करना चाहिए या हमें वेट करना चाहिए, वेट एंड वॉच करना है? तो यस डेफिनेटली हमें अभी भी वेट एंड वॉच करना है, क्योंकि अभी भी कोई भी सिग्नल हमारे पास आया नहीं है। और यहाँ पर सिर्फ वीकली टाइम फ्रेम की कैंडल अगर हम देखें तो वीकली टाइम फ्रेम की कैंडल में डेफिनेटली स्टीम अब निकलते जा रही है कि यहाँ पर जरूर बड़ी कैंडल्स थी, लेकिन लास्ट वीक की कैंडल है थोड़ी सी उसकी बॉडी काफी वीक है। तो यस डेफिनेटली अब ये फिर से दो, एक से दो कैंडल ऐसी एक वीक बना दे तो यस डेफिनेटली ये कंफर्मेशन बता देगा कि बायर्स की यहाँ पर जो बाइंग है वो खत्म होते जा रही है। और बायर्स की बाइंग खत्म जैसे ही होगी फिर हो सकता है थोड़ी सी करेक्शन हमें इलेक्शन के पहले देखने मिल सके। और ये चीज याद रखिए, अब अगर निफ्टी को ऊपर निकलना है तो 21,300 यही लेवल है, इसके ऊपर ही बुलिश होना है हमें, क्योंकि यही वीकली कैंडल का हाई भी है। चलिए 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे देखते हैं और हमारे टेक्निकल ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं कहाँ पर हमें कल एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो प्रीवियस जो हम देख सकते हैं ब्रेकआउट लेवल, कभी भी आप इंट्राडे ट्रेडर हो प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल्स मार्क कर लिया कीजिए। 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे आपको एक क्लियर हिंट दे देते हैं। और इसके साथ अगर आपके पास TradeClue का कोई लेवल है या मल्टीपल कॉन्फ्लुएंस लेवल है, ये आपको बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंस दे देते हैं आपके ऑप्शन ट्रेड लेने के लिए। तो यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अब फ्राइडे का दिन कोई खास नहीं था, साइडवेज ही था, जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस भी किया था। तो यहाँ पर एक बार हम ये भी लगा के देख लेते हैं फ्यूचर ओआई ऑप्शन एनालिटिक्स। तो फ्यूचर ओआई क्या बता रहा है हम एनालिटिक्स। तो यहाँ पर देखिए टॉप पे लॉन्ग बिल्ड, लॉन्ग बिल्डअप जरूर हुआ है, उसके बाद फिर से लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई है। इसका मतलब जो जो लोग ने लॉन्ग पोजीशन बनाई थी इस एक्सपायरी के लिए वो अभी भी, अभी भी कॉन्फिडेंट नहीं है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। और याद रखिए ये हम अब लास्ट वीक ऑफ एक्सपायरी में काफी वोलेटाइल हो सकता है मार्केट। काफी वोलेटाइल का मतलब ये होता है मार्केट हो सकता है 21,800, 850 के लेवल्स भी क्रॉस कर दे, वापस आके टेस्ट कर ले, और हो सकता है यहाँ से फिर से 100-200 पॉइंट और ऊपर जाने का फिर से एक बड़ा फॉल आ सकता है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के रख लीजिए। तो देखिए प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल के पास ही थोड़ा सा ऊपर हमारे पास डीएस और एमआर भी है, तो ये लेवल हम थोड़ा सा इसको यहाँ पर ये रख लेते हैं। तो एडिशनल कभी भी याद रखिए एक सिंगल लाइन में ड्रॉ किया कीजिए इन फॉर्म ऑफ सपोर्ट और रेजिस्टेंस। वो इंडेक्स है, इंडेक्स काफी वोलेटाइल होता है, लिक्विड होता है, इसकी वजह से आप सिंगल लाइन को सपोर्ट रेजिस्टेंस अगर मान के चल रहे हो तो यस डेफिनेटली वो गलत है।
तो कल के लिए हमारे पास ये एक चीज हम आ, कह सकते हैं कि आइडियली अगर मार्केट इसी जोन में कहीं ओपन होता है या अगर गैप डाउन भी ओपन हो जाता है तो ये लेवल हमारे लिए काफी एक अच्छा खासा सपोर्ट का काम करने वाला है, क्योंकि यहाँ पर डेली सपोर्ट भी है, मंथली रेजिस्टेंस भी है। अब मंथली रेजिस्टेंस आप पूछोगे कि सर मंथली रेजिस्टेंस कैसे हुआ? जब जब मंथली रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो जाता है फिर मंथली रेजिस्टेंस आपके लिए सपोर्ट का काम करना स्टार्ट कर देगा। तो ये एक लेवल अब हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा। तो यहाँ पर हमें वेट एंड वॉच करना है कि कोई भी एक पैटर्न बन जाता है और पैटर्न बनने के बाद फिर से एक ब्रेकआउट हो जाता है अपसाइड में, तो एक अपसाइड की रैली देखने मिल सकती है जो हमें फिर से वाईसी और सेकंड टारगेट डेली रेजिस्टेंस के पास लेके जा सकती है। सेल साइड के लिए अब हमें वेट एंड वॉच करना है। सेल साइड के लिए यहाँ पर मार्केट को काफी टाइम कंसोलिडेशन करना होगा, कंसोलिडेशन करके फिर निकलेगा तो ही एक अच्छी खासी ट्रेड हमें डाउन साइड में देखने मिल सकती है। अगर बहुत ज्यादा गैप डाउन होता है तो प्रीमियम ग्रुप में डेफिनेटली हम एक वीडियो बना के पोस्ट कर देंगे, एनालिसिस वीडियो कि एक्सट्रीम गैप डाउन या गैप अप में क्या करना चाहिए। बैंक निफ्टी देख लेते हैं, बैंक निफ्टी क्या कर रहा है। तो बैंक निफ्टी के डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं और डेली टाइम फ्रेम में क्या सिचुएशन है वो देख लेते हैं। तो डेली टाइम फ्रेम ये देखिए, ये जो लेवल है हम टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल हटा देते हैं और ये जो लेवल है ये हमारे लिए काफी रेजिस्टेंस काम कर रहा है। सो इस लेवल से थोड़ा बच के रहना। Forty seven two hundred and twenty five, रफली फोर्टी सेवन टू हंड्रेड से टू फिफ्टी का ये जो जोन है यही हमारे लिए रेजिस्टेंस प्रूव कर रहा है। और डाउन साइड में भी अगर आप देख सकते हो एक हमने लेवल प्लॉट कर लिया है, क्योंकि इस ग्रीन कैंडल की जो ओपनिंग है वो लगभग इसी फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड फिफ्टी से लेकर फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के आसपास है। एक बार फ्यूचर हुआ एनालिटिक्स देख लेते हैं। अब काफी लोगों का ये क्वेश्चन होता है, हमें व्हाट्सएप भी करते हैं, सर एफओआई अगर देखने का फायदा क्या है? एफओआई देखने का यही फायदा है, आपको पता चल जाता है कि एंड ऑफ द डे में क्या हुआ है in the open interest segment. तो ओपन इंटरेस्ट क्या होती है? ओपन इंटरेस्ट यानी जो भी आपकी फ्यूचर्स एंड ऑप्शन सेगमेंट में जो भी आपकी ओपन इंटरेस्ट बिल्ट हुई है, ओआई बिल्ट हुई है, ये हमें बहुत क्लैरिटी दे देता है। और इसको आप प्राइस एक्शन और TradeClue लेवल से कंबाइन करोगे तो आपको एक बहुत हाई कन्विक्शन का ट्रेड मिल जाता है। तो यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं 21 तारीख को यहाँ पर शॉर्ट बिल्टअप है forty six nine three nine और सेम हमारे पास 23 तारीख को भी है। और यहाँ पर 20 तारीख को सिर्फ लॉन्ग हुए थे, लेकिन लॉन्ग के बाद यहाँ पर लॉन्ग अनवाइंड हो चुके हैं। मतलब यहाँ पर किसी ने तो बाइक जरूर किया था बैंक निफ्टी में, लेकिन वहां पर फिर से इसी लेवल पर वो डर के उन्होंने अपनी पोजीशंस को कवर कर लिया है। अब हमारे पास दो इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट्स है। एक तो है यहाँ पर शॉर्ट बिल्टअप हुआ है, शॉर्ट मतलब नए सेल पोजीशन बनाया है कोई कुछ लोगों ने, कुछ ट्रेडर्स ने, और फिर से 23 तारीख को फ्राइडे के दिन फिर से एक नई शॉर्ट पोजीशंस बनाई है। तो ये लेवल अब हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो तो वो होने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप डॉट पे लेके जाओगे तो 46,950 ये जो लेवल है आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब इसके ऊपर जब तक मार्केट 47,000, जैसे आप सभी को पता भी है 47,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है। साइकोलॉजिकल लेवल को निकालने के लिए यस डेफिनेटली वहां पर ज्यादा स्ट्रेंथ भी लगती है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं कि क्या हमें बता रहा है price action technical and options level के मदद से। सेम यहाँ पर सिमिलर देखिए, ब्रेकआउट लेवल टेस्ट आउट नहीं हुआ था और फिर यहाँ से मार्केट चला गया था। अब ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल है और यहाँ पर ही हमारे पास डेली सपोर्ट भी है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो डेली सपोर्ट और आपको एक चीज बताना डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, जब मार्केट एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में होता है, जब जब सपोर्ट पे आएगा या डेली सपोर्ट पे हो या वीकली सपोर्ट पे हो, बायर्स फिर से मार्केट को ऊपर लेके जाने की कोशिश जरूर करेंगे। सो मार्केट अगर इसी जोन में ओपन होता है और यहाँ पर आ जाता है तो यहाँ पर हम वेट एंड वॉच करेंगे, यहाँ पर डबल बॉटम वगैरह ऐसा कोई भी सिनारियो देख लेंगे और यहाँ से ट्रेंड लाइन अगर ब्रेकआउट दे देता है अपसाइड में, फर्स्ट टारगेट होगा स्ट्रेस क्लोज, सेकंड टारगेट होगा डेली रेजिस्टेंस। सेकेंडली अगर बहुत बड़ा गैप अप होता है, वेट एंड वॉच करना है। इस, इस सिचुएशन में हम प्रीमियम ग्रुप में एक वीडियो जरूर पोस्ट करेंगे कि बड़े गैप अप के बाद, क्योंकि बड़े गैप अप को बाइंग साइड में चेस करना थोड़ा मुश्किल होता है। यहाँ पर देखिए रेड बॉक्स है, यहाँ पर भी रेड बॉक्स है, प्लस वीकली रेजिस्टेंस भी है, तीन तीन इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको निकालना काफी मुश्किल होने वाला है। तो यहाँ बड़ा गैप अप हो जाता है तो यहाँ पर इसको सस्टेन होना चाहिए, सस्टेन होने के बाद अगर निकलता है तो ही फिर एक अपसाइड रैली देखने मिल सकती है। बड़ा गैप डाउन हो जाता है फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड थ्री फिफ्टी के आसपास, इस लेवल के आसपास, क्योंकि देखिए यहाँ पर से थोड़ा सा हम चार्ट छोटा कर लेते हैं तो छोटे चार्ट में हमें क्लियरिटी पता चल जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी ब्रेकआउट के बाद यहाँ टेस्ट आउट हुआ था, ग्रीन बॉक्स है, ग्रीन बॉक्स है, यहाँ पर भी एक बार वीकली सपोर्ट के तौर पे हमारे पास फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी का लेवल है। सो वन टू थ्री तीन टाइम्स टेस्ट आउट हुआ है। तो हमारे पास अगर ब्रेक डाउन भी करना है, बड़े गैप डाउन का या इसको सस्टेन करना होगा, सस्टेन करने के बाद यहाँ से फिर निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर काफी बायर्स होंगे अब एक्यूमुलेटेड जिन्होंने अपनी पोजीशन बनाई होगी। चलिए स्टॉक्स देख लेते हैं, स्टॉक्स कौन कौन से हैं। तो फर्स्ट हमारे पास है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट में हम देख लेंगे बजाज फाइनेंस। अब बजाज फाइनेंस अगर आप 15 मिनट्स पे चले या 1 आवर पे चले, वही same, it's, uh, same and all. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है in form of red boxes. तो ये एक लेवल है, ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, तो इसको हम रेड कर लेते हैं। तो ये देखिए इसको हमने रेड कर लिया और बैकग्राउंड को इसमें भी रेड कर लेते हैं। अब ये रेड करने का रीजन यही है क्योंकि हमें पता चले कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, अपकमिंग डेली रेजिस्टेंस भी है 6724, लेकिन हम सिर्फ रेड बॉक्सेस पे फोकस करेंगे। अगर आपको रेड बॉक्सेस नहीं दिख रहे तो ये देखिए यहाँ पर एरो मार्क कर दिया है। अब इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है समझिए। यहाँ से एक बहुत ज्यादा सेलिंग आई थी 6692 या 6700, एक साइकोलॉजिकल लेवल है। यहाँ से एक बहुत ज्यादा सेलिंग आई थी, फिर से मार्केट, फिर से बजाज फाइनेंस उसी लेवल के पास गया था और वहां से भी सेलर जरूर कोशिश जरूर किए प्राइस को नीचे लेके आने की, लेकिन प्राइस को नीचे लेके नहीं आ पाए और फिर से अल्टीमेटली बायर्स ने फिर से प्राइस को यहाँ पर उसी लेवल के पास 6700 के पास लेके चले गए हैं। अब ये ब्रेकआउट में क्यों है, क्योंकि मल्टीपल लेवल्स है, मल्टीपल रेड बॉक्सेस भी है, इसीलिए ये ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी में आ चुका है। कल के दिन अगर यहाँ पर बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट होता है, बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट होने के बाद फिर सस्टेन करके निकलता है, एक बहुत बड़ी रैली डीआर के ऊपर देखने मिलेगी जो हमें लेके जाएगी डब्ल्यूआर तक 6786 के आसपास। ऑलमोस्ट ये वन टू टू परसेंट की रैली हमें देखने मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो हमने फाइंड आउट किया है वो है रिवर्सल से। रिवर्सल में काफी स्टॉक्स थे, लेकिन खास करके हमने सिलेक्ट किया है इंडिया होटल। तो इंडियन होटल सिलेक्ट करने के पीछे का रीजन देख लेते हैं। तो इसमें अगर आप बैंड्स भी लगा दोगे तो भी आपको एक क्लैरिटी आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए बीएस जोन को आपको एक्टिवेट करना है। अब एक चीज याद रखिए, बड़ी रैली हो चुकी है ऑलरेडी 530 से लेके फाइव सिक्स हंड्रेड तक, मतलब लगभग 10 से 12% की रैली ये स्टॉक देके चला जा चुका है। अब यहाँ पर बड़ी रैली के बाद आपको क्या लगता है, कि यहाँ पर फिर से एडिशनल बाइंग आएगी कि यहाँ पर सेलिंग प्रेशर आएगा या प्रॉफिट बुकिंग आएगी। कमेंट बॉक्स में जरूर हमें लिख के बताइए। तो यहाँ पर हमें बेसिकली ये वॉच करना है कि मार्केट इंडियन होटल जो है इसी लेवल के पास ओपन हो जाए और फिर इस रेड बैंड के पास जाए। रेड बैंड के पास जाने के बाद जैसे ही हमारा सिग्नेचर सेटअप है, अगर ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन होता है और इस ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन को हमें ट्रेड करना है, हमें हमारे नेक्स्ट टारगेट जो मिलने वाले वो है डीएस और डेली एटीआर जो कि है 585.90 और 579.45। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट में लिख के बताइए, कमेंट वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।